Hello friends, welcome to my channel. आज हम सीखेंगे Fortran 90 में एक प्रोग्राम कैसे बनाते हैं। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव है structure of a program and how to write a program. तो चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ ए प्रोग्राम क्या होता है। किसी भी प्रोग्राम को लिखने से पहले जो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट होती है वो है प्रोग्राम नेम। प्रोग्राम एक कीवर्ड है। इसके बाद हम स्पेस देकर लिखते हैं प्रोग्राम का नाम। इसके बाद आता है इम्प्लिसिट नन, जो कि हमारी सेकंड स्टेटमेंट होगी। इम्प्लिसिट नन के बारे में मैंने आप थर्ड स्टेटमेंट रहेगी। हालांकि मैंने अभी आपको दो डिक्लेरेशन के बारे में बताया है, इंटीजर डिक्लेरेशन और रियल डिक्लेरेशन। इसके बाद हम लिखते हैं इनपुट और output statement. Input output statement हमारे वेरिएबल्स की वैल्यू को रीड करता है और उनको प्रिंट करता है। इन चार स्टेटमेंट्स के बाद हम लिखते हैं बाकी का जो डाटा, जिसमें आते हैं हमारे फंक्शंस, सब रूटीन और जितनी भी हमारी बाकी की कैलकुलेशन होती है जो प्रोग्राम के लिए ज़रूरी होती है वो सब। सबसे लास्ट में हम हमारे रिजल्ट को प्रिंट करवाने के लिए आउटपुट स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं, जिसका नाम होता है प्रिंट। इसके बाद प्रोग्राम को ख़त्म करने के लिए हम एक स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं जिसका नाम है एंड। प्रोग्राम को आप तीन तरीकों से ख़त्म कर सकते हो, एंड, सेकंड है एंड प्रोग्राम और थर्ड है हमारा एंड प्रोग्राम नेम। ये सबसे एक सिंपल मेथड है किसी भी प्रोग्राम को लिखने के लिए। तो चलिए एक प्रोग्राम से समझते हैं स्ट्रक्चर ऑफ ए प्रोग्राम कैसे काम करता है। यहाँ पे मैं आपके लिए एक प्रोग्राम बना रहा हूँ एडिशन और सब्ट्रैक्शन का प्रोग्राम, और यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ ऐड सब। फिर हम लिखेंगे इम्प्लिसिट नन, फिर हम डिक्लेरेशन करते हैं इंटीजर। यहाँ पे मैंने चार वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया है, दो वेरिएबल्स जिसमें हम वैल्यूज़ को इनपुट करेंगे और बाकी के जो दो वेरिएबल्स हैं सी और डी, इसमें हम रिजल्ट रखेंगे। सी में हम रखेंगे एडिशन और डी में हम रखेंगे सब्ट्रैक्शन। इसके बाद मैं एक प्रिंट स्टेटमेंट डाल देता हूँ, print star type values of A and B, ताकि यूज़र समझ जाए उसको ए और बी की वैल्यू टाइप करनी है। इसके बाद हम इसको रीड कर लेते हैं, read star A comma B. फिर हम सी में इन दोनों की एडिशन डाल देंगे और डी में हम इन दोनों का सब्ट्रैक्शन डाल देंगे। अब हम हमारे रिजल्ट को प्रिंट करवाते हैं, print star एडिशन इज़, अब वेरिएबल का नाम रखेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन इज़, अब वेरिएबल का नाम रखेंगे। अब प्रोग्राम को एंड से ख़त्म करते हैं। अब मैं आपको ये रन करवा के दिखाता हूँ। अब मैं यहाँ पे ए और बी की वैल्यूज़ लिखता हूँ, एट और फाइव। तो हमारा आंसर आ जाता है, एडिशन हमारा थर्टीन होगा और जो सब्ट्रैक्शन है वो हमारा थ्री है, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। अब मैं एंटर प्रेस करता हूँ ताकि आउटपुट की विंडो क्लोज हो जाए। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। सबसे लास्ट में मैंने लिखा एक्सक्लेमेशन मार्क और यहाँ पे मैं लिखता हूँ end statement is used for program ending. इसका क्या मतलब होता है? ये प्रोग्रामर और यूज़र को समझाने के लिए होता है कि आपने किसी भी स्टेटमेंट का यूज़ किस तरह से किया है या फिर उसका मतलब क्या है। इसको आप कहीं पर भी लिख सकते हो। प्रोग्राम को आप जब भी एग्जीक्यूट करते हो तो आपका ये जो कमेंट्स होता है कभी भी कंपाइल नहीं होगा, कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होता। सिर्फ ये यूज़र और प्रोग्रामर के समझने के लिए होता है। आप कमेंट्स को कहीं पर भी लिख सकते हो। जैसे मैं इसको कट करके बीच में लिख देता हूँ यहाँ पे, तब भी ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। और अगर आप इसको सबसे स्टार्टिंग में लिखते हो तब भी ये एग्जीक्यूट नहीं होता। हम एक बार प्रोग्राम को रन करवा के देख लेते हैं। स्टार्ट रन, ए और बी की वैल्यूज़ मैं टाइप करता हूँ नाइन और सिक्स, तो हमारा आंसर आ चुका है। यहाँ पे कमेंट्स का हमारे प्रोग्राम पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। तो ये सबसे सिंपल मेथड था किसी भी प्रोग्राम को बनाने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you.